नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। CTET की क्लासेस चल रही थी ना, और इसमें EVS का सेक्शन मैं देख रहा था। तो आज क्लास फोर्थ में, क्लास फोर्थ कक्षा चार की NCERT बुक है, और NCERT बुक में चैप्टर कौन कौन से हैं? चैप्टर होंगे, पाठ होंगे पाँच से लेके दस तक। जो इम्पोर्टेंट चैप्टर हैं CTET के लिहाज से पूछे जाने वाले हैं, उनकी चर्चा करेंगे, है ना। तो देखिए, तो बिना देरी किए हुए सभी जुड़ जाएंगे और अपने भाई बहन से जोड़ेंगे। कम से कम एटलीस्ट इस छोटे भाई के लिए, इस बड़े भाई या छोटे भाई जो भी मानते हो के लिए आप क्या करोगे, कम से कम दो दो सब्सक्राइबर तो बढ़वाओगे ही, है ना। तो सबसे पहले जो क्लास फोर्थ में है, कक्षा चार में है, अनीता की मधुमक्खियाँ। अनीता की मधुमक्खियाँ, अनीता की मधुमक्खियों के बारे में हम पढ़ते हैं। एक मधुमक्खी से रिलेटेड चैप्टर है और NCERT में बहुत ज़्यादा, NCERT से बहुत ज़्यादा इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो भी मैं NCERT करवा रहा हूँ ना, वो समझ लो रामबाण है, हमेशा करना है आपको, हंड्रेड परसेंट करना है। हंड्रेड परसेंट नहीं करा ना तो सच बता रहा हूँ कि आप गलती कर दोगे, EVS में मार्क्स कटवा लोगे खाम खा के। NCERT की सारी इन्फॉर्मेशन है। यहाँ से देखो भाई, इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। एक गांव है बिहार में, एक गांव है बिहार के, एक गांव कौन सा है, वो चाहा, वो चाहा गांव है। थोड़ा गांव का नाम अजीब होगा, लेकिन जिले का नाम बहुत ज़्यादा मशहूर है। जिले का नाम मुजफ्फरपुर। मुजफ्फरपुर जिला जो है वो किसके लिए मशहूर है? लीची के फूलों के लिए, मतलब लीची के लिए मशहूर है। वैसे लीची के लिए क्या है, लीची के फल के लिए बहुत ज़्यादा मशहूर है। कौन सा बिहार का कौन सा जिला? मुजफ्फरपुर। मुजफ्फरपुर। और जहाँ लीची होगी वहाँ मधुमक्खी होंगी, जहाँ लीची होगी वहाँ मधुमक्खी पालन होगा, जहाँ लीची होगी वहाँ मधुमक्खी पालन होगा। तो इस बारे में हम जानते हैं, इस जगह पर लीची के फूल फरवरी में ही खिलते हैं। फरवरी के फरवरी जनवरी फरवरी के जब बसंत पंचमी का समय आ जाता है ना, वसंत आ जाता है। बसंत पंचमी आपने सुना है, वसंत मतलब फरवरी के आसपास में है। विंटर सीजन जब आता है तब क्या हो जाते हैं कि लीची के फूल खिलने लग जाते हैं, और जब खिलेंगे तो वहाँ से फूलों पे रस होता है, पराग, ठीक है, नेक्टर जिसे कहते हैं। तो नेक्टर होता है तो मधुमक्खियाँ उसको सक करके छत्ते में ले जाते हैं। सक मतलब चूस के ले जाती हैं, वहाँ पे स्टोर करती हैं, ठीक है। तो इसके बारे में इस चैप्टर में पढ़ेंगे, मधुमक्खी का क्या रोल होता है, मधुमक्खी का जीवन कैसे होता है, बच्चे कैसे देते हैं, कौन बच्चे देते हैं, कौन श्रमिक मधुमक्खियाँ होती हैं, फिर चींटी के बारे में पढ़ेंगे, फिर ततैया वगैरह के बारे में ऐसे पढ़ेंगे। तो देखते हैं इसमें। तो सबसे पहले यहाँ से पहले वाली बात से हमें इन्फॉर्मेशन क्या मिल जाती है, पहले वाली बात से मिल जाती है, पहले वाली बात से क्या क्या इन्फॉर्मेशन मिल जाती है कि भाई बिहार का एक डिस्ट्रिक्ट है, बिहार का एक डिस्ट्रिक्ट है, कौन सा है? मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट है। कौन सा है? मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट है बिहार का। और यहाँ पे लीची के लीची के लिए मशहूर है। और लीची के फूल कब होते हैं? फरवरी के माह में होते हैं। लीची के फूल मधुमक्खियों को लुभाते हैं। क्या करते हैं? मधुमक्खियों को लुभाते हैं। यहाँ लोग मधुमक्खियों का पा, पाल कर शहद बनाने का काम करते हैं। मधुमक्खी का पालन मतलब मैंने बताया ना, जहाँ लीची का फल होगा, फूल होगा, जहाँ पेड़ होगा, वहाँ पे मधुमक्खी पालन जरूर होगा। क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर लुभाने वाली कोई चीज़ है, उसके फूल लुभाने वाले, तो मधुमक्खियों को, तो वो लीची है। ठीक है, यहाँ पे लोग क्या करते थे, लीची, देखो यहाँ पे है, ये मधुमक्खियाँ शहद बनाई हुई हैं, ये लीची का फूल है, देख लीजिए। ठीक है, पिक्चर में दिख रहा होगा। अब आगे बढ़ते भाई, अब अब कहानी है मधुमक्खियाँ अक्टूबर से दिसंबर, अक्टूबर से दिसंबर, ये क्वेश्चन बहुत बार आया, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है भाई, इंपॉर्टेंट है, कई बार आया हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये समय अंडे देती है मधुमक्खियाँ, अंडे कब देती हैं? क्वेश्चन जितनी बार, अगर आप मेरे ऊपर ट्रस्ट करते हो या नहीं करते हो तो मैं इस बात को बता देता हूँ कि आप प्रीवियस ईयर पे जाओ और देखो, अगर इससे क्वेश्चन कम से कम पाँच से सात क्वेश्चन नहीं आए हुए हैं पिछले दस साल के पेपर में, तो मैं बता देता हूँ, गारंटी है। ठीक है, तो मधुमक्खियों का अंडे देने का समय कब है? अक्टूबर से दिसंबर है। मधुमक्खी पालन शुरू करने का सबसे अच्छा समय यही माना जाता है। जब अंडे देंगी उसी समय पे क्या करना है, उसी समय पे हमें क्या करना है, मधुमक्खी का पालन भी करना है। क्योंकि अंडे देंगी तो अंडे कहाँ पे, कहीं ना कहीं छत्ता होगा, उसी छत्ते में देंगी। ठीक है, किसी बीहाइव में देंगी। तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हर छत्ते में एक रानी मक्खी होती है। ध्यान से सुनो भाई, रानी मक्खी की कहानी इसमें है। हर छत्ते में एक रानी मक्खी होती है और जो अंडे देती है। कौन अंडे देती है? रानी मक्खी। कौन अंडे देती है? श्रमिक मक्खी देगी रानी रानी मक्खी, ठीक है, रानी, ठीक है। और इसमें छत्ते में कुछ नर मक्खी भी होते हैं, नर मक्खी भी होते हैं, या मधुमक्खी की बात हो रही है तो मधुमक्खी मक्खी मधुमक्खी की बात हो रही है, ठीक है। मक्खी लिखा हुआ है वैसे NCERT में, मधुमक्खी भी होती है, नर मधुमक्खी भी होती है और रानी मधुमक्खी भी होती है। लेकिन नर वाले का ज़्यादा रोल नहीं है, ज़्यादा रोल नर वाले का उतना नहीं है जितना रानी का है और श्रमिक का और अन्य का है। नर का कुछ विशेष रोल नहीं है। आगे देखते हैं, हो सकता है नर वाले का बताया जाए तो। छत्ते में बहुत सारे काम करने वाली मक्खी भी होती हैं, श्रमिक मक्खी, जो अभी मैंने शब्द बताया था ना, श्रमिक मक्खी।
तो श्रमिक मक्खी होती है। क्या होती है? श्रमिक मक्खी। बहुत सारी जो काम करती हैं उसको क्या कहते हैं? श्रमिक मक्खी कहेंगे। मक्खियाँ, श्रमिक मक्खियाँ भी पाई जाती हैं, ठीक है। लेबर बीज होती हैं, ठीक है, लेबर बीज भी होती हैं यहाँ पे, ठीक। यह दिन भर काम करती हैं और इनके काम करने के कैसे करते हैं, कुछ इस प्रकार से करते हैं। ये छत्ते बनाती हैं। छत्ते को कौन बनाती हैं? श्रमिक मक्खी बनाती हैं और अपने बच्चे को भी पालती हैं श्रमिक मक्खी। ये फूलों के रस को ढूंढने के लिए उनके आसपास मंडराने लग जाती हैं। क्या करती हैं? घूमने लग जाती हैं, नोरा फतेही की तरह डांस करने लग जाती हैं। <laughs> वहाँ देख लेंगी, पहले खोजेंगी और जब इनको मिल जाएगा, रस मिल जाएगा, फूलों का रस मिल जाएगा, तो क्या करेंगे? डांस करने लग जाएंगे, ठीक है, नृत्य करती हैं। मंडरानी कहीं कहीं पे मंडराती रहती हैं, या ऐसे भी हो सकता है नृत्य करती हैं, डांस करती हैं, ये भी शब्द आ सकता है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिए। देखो इसने तो इसको सबने देखा होगा इस चीज़ को, देखो यहाँ पे, ठीक है। आगे आते हैं भाई, इसमें क्या करा है, ये शहद बनाने के लिए फूलों का रस इकट्ठा करती हैं। क्या करती हैं? फूलों का रस कौन इकट्ठा करती हैं? श्रमिक मक्खी की बात चल रही है अभी, सारी चीजें कौन कर रही है? श्रमिक मक्खी कर रही है। जब किसी मक्खी को रस मिल जाता है तो वह नाचने लगती है, नाच करती है, नाचने लगती है या नाच करती है, इसमें नाच करती है लिखा हुआ है NCERT में, NCERT के शब्द है, नाच करती है, नाचने लग जाती है, ठीक है, जिससे अन्य मक्खियों को पता चल जाता है कि ये रस मिल गया है, रस कहाँ पे है, कहाँ है, रस कहाँ है, रस कहाँ पर है, ये अन्य मक्खियों को भी पता चल जाएगा। जब एक मक्खी उनमें से नाचने लग जाएगी, क्योंकि ये ग्रुप में होती हैं, जब एक नाचने लग जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है पता चल जाएगा कि भाई मक्खी ने रस खोज लिया है, तो बाकी सब वहीं पे पहुंच जाएंगी। बात समझ में आ रही है? आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पे ही लिखा हुआ है श्रमिक मक्खी, ड्रोन मक्खी, रानी मक्खी। साइज है इनकी सेंटीमीटर में, साइज भी है, क्वेश्चन में दिया हुआ है, मतलब आप NCERT में देखोगे साइज भी दे रखा है एक तरीके से। रानी मक्खी बड़ी होती है, ड्रोन मक्खी ऐसी होती है, और श्रमिक मक्खी कैसी होती है, छोटी साइज में होती है। सबसे बड़ी कौन सी होती है? रानी मक्खी हो जाती है। काम करने वाली मक्खी छत्ते के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। छत्तों के लिए कौन सी काम करने वाली, मतलब that means श्रमिक मक्खी, श्रमिक मक्खी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाती हैं। और ये ना तो छत्ता बनाना, मतलब ये ना हो तो ना छत्ता बने और ना ही शहद इकट्ठा हो सके। तो मतलब सबसे पहले श्रमिक मक्खी का काम क्या है, एक तो छत्ता बनाना और एक शहद खोजना, शहद इकट्ठा करना।
दो काम करती हैं, शहद इकट्ठा करती हैं और क्या कर देती है, छत्ता बनाती हैं, श्रमिक मक्खी हो तो। बात समझ में आ रही है। और उसके बाद अगला क्या है, शहद के बिना छत्ते की सारी मधुमक्खियां भूखी ही रह जाती हैं। तो अगर शहद नहीं है, शहद नहीं है, छत्ते में शहद नहीं है, तो सारी मक्खियां क्या हो जाएंगी, भूखी रह जाएंगी। नर मक्खी छत्ते के लिए कुछ खास काम नहीं करती है। तो नर मक्खी के बारे में मैंने बताया कुछ खास नहीं है इसका, नर मक्खी का कम इंपॉर्टेंस है, बहुत कम इंपॉर्टेंस है। मतलब इसमें छत्ते में मधुमक्खियों के पालन में सबसे कम रोल किसका हो जाता है, नर मक्खी का। यहाँ तक बात समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं भाई। मधुमक्खी पालन के पालन और उनके द्वारा उत्पादित शहद का भंडारण करने के लिए बक्सों की आवश्यकता होती है। जो मधुमक्खी पालन करते हैं, या मधुमक्खी पालन से है, मधुमक्खी पालन में तो सबसे पहले जो जो मधुमक्खी का पालन करते हैं उसमें बक्से की ज़रूरत होती है। फिर जो गंदगी हो उसको साफ करने के लिए दवाइयों की भी ज़रूरत पड़ती है, और मीठे घोल मतलब चीनी वगैरह की भी ज़रूरत पड़ती है। तो आगे देखते हैं क्या है, मैंने पहले बता दिया, आगे उसी चीज़ को एक्सप्लेन करते हैं। मधुमक्खियों के लिए मीठा घोल बनाने के लिए चीनी खरीदी जाती है, चीनी चीनी की आवश्यकता पड़ेगी। मीठा घोल कैसे बनाएंगे, चीनी के बनाएंगे या गुड़ का बना देंगे, लेकिन NCERT में किसको दिया है, चीनी को महत्वता दी गई है, तो NCERT के ही अकॉर्डिंग चलेंगे, क्योंकि हम गुड़ लिख दें कुछ भी लिख दें तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा आंसर। तो NCERT के अकॉर्डिंग ही चलना है। आप अगर चैलेंज भी करते हो, क्वेश्चन गलत हो जाता है तो कोर्ट में चैलेंज होते हैं। अगर कोर्ट में चैलेंज हुआ तो लास्ट में किसकी बात मानी जाती है, सरकारी बुक की। सरकारी बुक कौन सी है, NCERT. NCERT की बात मानी जाती है, प्राइवेट पब्लिशर की बात नहीं मानी जाती है। आप बेशक सही हो, आपके तथ्य सही हैं, लेकिन आपका आंसर NCERT के ही अकॉर्डिंग चेक होता है। अगर गलत हो गया क्वेश्चन तो NCERT के अकॉर्डिंग ही मान्य होगा, वो भी किससे, इंग्लिश मीडियम, इंग्लिश मीडियम के ही माने जाते हैं, हिंदी के भी नहीं माने जाएंगे। अगर हिंदी और इंग्लिश में दिक्कत होगी तो हिंदी के नहीं माने जाएंगे, इंग्लिश के माने जाएंगे। इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन कोर्ट केस में फंस गए थे, ठीक है। छत आगे देखते हैं, छत्तों को साफ करने के लिए दवाइयों का प्रयोग किया जाता है। अभी मैंने बताया मीठे घोल और दवाई की। तो मधुमक्खी पालन के लिए एक तो बॉक्स की ज़रूरत पड़ी, बॉक्स की, ये नहीं लगेगा बॉक्स, फिर उसके बाद घोल, मीठा घोल। तीसरा क्या है, तीसरा और दवाइयों की सफाई करने के लिए दवाई।
दवाइयों की ज़रूरत पड़ी। कितने कितने चीज़ों की ज़रूरत पड़ी? बॉक्स, मीठा घोल और दवाइयों की ज़रूरत पड़ी। यहाँ तक बात समझ में आ रही है? आगे बढ़ते भाई। देखो ये बॉक्स रहा, ऐसे बॉक्स होते हैं, इस बॉक्स में सफाई करने के लिए दवाइयों की ज़रूरत पड़ती है। अब मधुमक्खी की तरह कौन कौन सी चीज़ें ऐसी हैं? मधुमक्खियों की तरह ही चींटियां भी मिलजुल कर काम करती हैं। तो सेम काम क्या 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 है, इसमें नर चींटी का कोई रोल नहीं होगा, रानी चींटी होगी, ठीक है, सेम सेम सारी चीज़ें हो जाती हैं। अब देखो इसमें क्या है, रानी चींटियां अंडे देती हैं, तो मधुमक्खी भी अंडे देती थी, कौन सी? रानी। और सिपाही चींटियां चींटियां बिल का ध्यान रखती हैं और काम करने वाली चींटियां भोजन ढूंढकर बिल तक लाती हैं। तो कौन सी है? एक तो सैन्य, इसमें सिपाही मक्खियां हो सकती हैं या श्रमिक चींटियां भी कह सकते हैं, श्रमिक चींटियां कह दो, ठीक है, श्रमिक चींटियां या सिपाही चींटियां भी कह सकते हो। तो सबसे पहले जैसे अभी मधुमक्खी की बात हुई है, सेम टू सेम सारा काम कौन करते हैं? चींटियां करती हैं। तो चींटियों में अंडे देने का काम कौन है? रानी मक्खी का। और सिपाही चींटियों का, रानी चींटियों का। और सिपाही चींटियों का क्या काम है? एक तो खाना, ठीक है, एक तो खाना, दूसरा बिल का ध्यान रखना, ठीक है। सेम हिसाब किताब इनका है, दीमक का भी है, सेम हिसाब किताब क्या है, दीमक का भी है। दीमक के बारे में ही जान लो, दीमक और ततैया भी पीली होती है, पीली कलर की होती है, मधुमक्खी की प्रजाति में आती है, पीले कलर की होती है। तो उसके बारे में देखेंगे तो वो भी है। तो ततैया और दीमक भी इसी तरह काम करते हैं, समूह में ही काम करते हैं। किसमें? समूह में ही काम करते हैं। यहाँ तक बात समझ में आ गई? समूह में कौन काम करते हैं? यही सब, ठीक है। आगे बढ़ते भाई। चमकता सितारा, गर्ल स्टार, ये क्या है इसके बारे में देखो भाई, ये क्या है इसके बारे में, चमकता सितारा गर्ल्स स्टार के बारे में देखो भाई, ये क्या चीज़ है, ये के बारे में। उन साधारण लड़कियों को असाधारण कहानियाँ, उन साधारण लड़कियों की असाधारण कहानियाँ हैं जिन्होंने स्कूल जाकर अपनी ज़िंदगी बदल दी। तो ये थोड़ा सा इसके बारे में ध्यान रखना। वैसे क्वेश्चन तो आया नहीं है, कम इंपॉर्टेंट है, लेकिन आ भी सकता है, तो आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखेंगे, ठीक है ना, बहुत ज़रूर ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं भाई। अब इसमें है थोड़ा सा सफ़र करते हैं, यात्रा नाम की थीम से आते हैं, ट्रैवल, यात्रा, यात्रा नाम की थीम से आते हैं भाई, ट्रैवल, यात्रा नाम की थीम से आ जाते हैं। और इसमें क्या है, ओमान का सफ़र, ओमान का सफ़र, ठीक है। तो ओमान का सफ़र क्या क्या है, लिखा है ओ ओमाना का सफ़र है, ओमान का सफ़र नहीं है, ओमाना का सफ़र, ठीक है, ओमाना का सफ़र। भाई सबसे पहले ये क्या है, यहाँ से कुछ चीज़ें इस चैप्टर को पढ़ने के बाद कुछ चीज़ें निकलती हैं, जैसे गांधीधाम अहमदाबाद में है और वलसाड स्टेशन गुजरात में है, ठीक है। गांधीधाम, अहमदाबाद, वलसाड स्टेशन, ये तीनों चीज़ कहाँ पे है? गांधीधाम, अहमदाबाद और वलसाड स्टेशन कहाँ पे है? गुजरात में, ठीक है। एक इसमें एक बच्चे की कहानी है, वो अपने साउथ साइड में जा रहा है, केरला जा रहा है, और केरला में वो कौन कौन से स्टेशन से होके जा रहा है वो सारी चीज़ें उसने अपनी कहानी में बताई है। तो यहाँ पे है गांधीधाम, अहमदाबाद और वलसाड। अहमदाबाद से तो आपको पता चल जाएगा कि अहमदाबाद क्या है, अहमदाबाद से आपको गुजरात का पता ही चल जाएगा, है ना। गांधीधाम से भी पता चल गया, वलसाड स्टेशन, इससे क्वेश्चन आया है लेकिन कम आया है, बहुत ज़्यादा नहीं आया, मैं बता रहा हूँ बहुत ज़्यादा नहीं आया, लेकिन आया है, याद रखने की ज़रूरत है। मडगांव कहाँ है? मडगांव गोवा में है। मडगांव कहाँ है? गोवा में। तो मडगांव, अब इसको कैसे याद रखेंगे? तो भाई गोवा में बीच है, और अगर बीच में रेत नहीं होती तो क्या हो जाता है, नॉर्मल मिट्टी होती तो मड हो जाता है, है ना। मड मतलब गीली मिट्टी, तो गीली मिट्टी हो जाती है, तो मडगांव वहाँ से याद रख सकते हो। थोड़ा सा लॉजिक, मतलब लॉजिक नहीं है ये, थोड़ी सी फॉल्स स्टोरी बना के ही आपको समझाने की कोशिश की गई है। आगे बढ़ जाते हैं भाई। ये रहा गुजरात के बारे में, इधर थोड़ा सा टनल्स वगैरह केरला के साइड का है। गोवा से केरला, अब गोवा से केरला की कहानी बताते हैं भाई। खिड़कियां, खिड़की से खिड़की से क्या है बच्चा देख सकता है? सबसे पहले खिड़की से क्या देख सकता है इसके बारे में बताओ भाई। खिड़की से, तो ये खिड़की से क्या मतलब क्या है, ये थीम बेसिस पे है। खिड़की से बच्चे ने क्या क्या नोटिस करा है और सबने क्या क्या नोटिस करा है। तो अब ये गोवा के बीच का है, पिक लगाया हुआ है मैंने। अब इसमें देखो भाई, इसमें क्या करा है, गोवा से केरल, गोवा से केरल, गोवा से केरल जान तक के रेल के रास्ते में कितने बानवे सुरंगें और दो हज़ार पुल होते हैं। अभी तो और भी बढ़ गए होंगे, लेकिन फिलहाल NCERT के डेटा के अकॉर्डिंग जाएंगे। NCERT के डेटा के अकॉर्डिंग कितनी सुरंगें हैं? बानवे। इसके बीच में गोवा और केरला, ठीक है, गोवा और केरला यहाँ पे है। जस्ट सपोज करो ऐसे ही मैप आता है ना, ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, गोवा यहाँ पे है और केरला यहाँ पे है। इसके बीच में क्या है, बानवे सुरंगें और और क्या है, बानवे सुरंगें, उसके बाद दो हज़ार पुल है। ये चीज़ NCERT का है, इससे क्वेश्चन आता है, इससे क्वेश्चन आता है, लेकिन बहुत सारे क्वेश्चन नहीं आते हैं, मैं बता रहा हूँ, जिनसे मैंने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बताया है उसी को, लेकिन इससे आते हैं, इस चीज़ को ज़रूर करिएगा। आगे बढ़ें, आगे बढ़ते हैं भाई। अब थोड़ा सा मलयालम भाषा के बारे में जान लेते हैं भाई। मलयालम, मलयालम में नानी के गांव, नानी के गांव मतलब नानी के घर जब हम गए, नानी के घर तक एक लड़का है, नानी के घर गया है, तो वो देख रहा है कि नए नए रिश्ते को या जो पुराने रिश्ते हैं उनके कुछ नाम अलग हैं मलयालम में। तो मलयालम में माँ की बड़ी बहन को क्या कहते हैं? वलिम्मा कहते हैं मलयालम में। कौन सी भाषा में? मलयालम में। और माँ की माँ मतलब नानी जी को क्या कहा जाता है? अम्मूमा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अम्मूमा। केरल में लोग पानी को पार करने और दूसरी तरफ जाने के लिए फेरी फेरी नाव का प्रयोग किया जाता है। अब सबसे पहले नाव, यहाँ पे नाव भी लिखा हुआ ब्रैकेट में, लेकिन क्वेश्चन में आएगा फेरी कहाँ पे प्रसिद्ध है, तो कौन सी जगह पे है? केरल में। केरल में फेरी कहाँ पे प्रसिद्ध है? तो केरल में। इस चीज़ को ध्यान रखना। नानी को क्या कहते हैं? नानी को ये भी याद रखो, तो अम्मूमा। क्या कहेंगे? अम्मूमा, अम्मूमा। चाची जी को क्या कहेंगे? कुंजम्मा। चाची जी को क्या कहेंगे? कुंजम्मा। मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूँ। बड़ी माँ के बड़ी बहन को क्या कहेंगे? वलिम्मा। माँ लास्ट में माँ आ जाता है, माँ। वली मतलब बड़ा, ऐसे लगा दो। वहां पे वली क्यों कहते हैं? राजा बलि वहीं के थे, ठीक है। उसके लिए ओणम एक त्यौहार है, उसके लिए मशहूर है ओणम, ठीक है। तो उसके लिए भी आ जाता है, नाव की बोटिंग की रेस होती है। तो माँ से तो याद रखा वली मतलब बड़ा, बड़ी मम्मी की बहन होगी वलीमा, अम्मू माँ मम्मी की मम्मी अम्मू माँ, और कुंजम्मा चाची, चाची जी, ठीक है। और फेरी नाव के लिए, इसको ध्यान रखना, मैं बता दिया। आगे आ जाते हैं भाई। अब ट्रेन के टाइम टेबल वगैरह क्या होते हैं। ट्रेन का टिकट आप सबने देखा है, और ट्रेन की टिकट से ही क्वेश्चन है, ट्रेन से रिलेटेड क्वेश्चन है, यात्रा नाम की थीम से रिलेटेड क्वेश्चन है। इसमें ट्रेन के जो सूच सूचना प्रसारण के लिए लगा होता है ना, बोर्ड लगा हुआ होता है, आपने सबने देखा होगा, सूचना के लिए सूचना बोर्ड या रेलवे टाइम टेबल कहते हैं उसको, रेलवे टाइम टेबल सूचना के लिए। हाँ, तो रेल रेल सूचना।
तो अब रेल सूचना में रेलवे टाइम टेबल से हमें प्रत्येक रेल की जानकारी मिलती है। क्या जानकारी मिलती है? क्या मिलती है? प्रत्येक ट्रेन की जानकारी मिलती है। देखो ये ट्रेन है, ट्रेन ट्रेन का नाम है, ट्रेन ट्रेन का नंबर है, कब आएगी, कब जाएगी, कौन से प्लेटफॉर्म पे है, ये सारी चीज़ें बताएंगी। ठीक है, जैसे स्टेशन से संबंधित सारी चीज़ें, ट्रेन किस स्टेशन पर किस समय पहुंचेगी और किस समय स्टेशन छोड़ेगी ये भी पता चलता है, और स्टेशन के बीच में कितनी दूरी तय करनी होगी ये भी पता है। ठीक है, दूरी के लिए और कौन से प्लेटफॉर्म, एक चीज़ है प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म की भी जानकारी इसी से मिलती है, प्लेटफॉर्म की टाइम टेबल से, रेलवे टाइम टेबल से ही मिलती है। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आ गई। आगे बढ़े। हुतुतु हुतुतु एक खेल है। अब ये किस थीम से आ गया? खेल यात्रा नाम, यात्रा से नहीं, अब हम आ गए खेल, खेल के लिए सब थीम है ये, फैमिली एंड फ्रेंड का सब थीम आ जाता है। ठीक है, उससे देखते हैं भाई। और यहाँ से देखो हुतुतु, खेलों से हम सीखते हैं कि, यहाँ से गलत, हम खेलों से सीखते हैं कि हमारे आपस में मतभेद और झगड़े होते हैं और हम उन्हें सुलझा भी सुलझा भी लेते हैं। ठीक है, सुलझाते हैं, ये भी है, सुलझाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले ये चीज़ देखो कि खेल खेल में हमें क्या है, एक चीज़ की जानकारी हो जाती है बच्चों के मन में, हम क्या विकसित करेंगे। सबसे पहले कि मतभेद होना स्वाभाविक बात है, ये लड़ाई झगड़े होना मतलब पार्ट है, लाइफ का एक पार्ट है, लड़ाई झगड़े होना लाइफ का एक पार्ट है। यहाँ तक बात समझ में आ रही है? लड़ाई झगड़ा होना लाइफ का एक पार्ट है। फिर उसके बाद उसको हम सुलझाना भी हमारे उस उतनी ही जिम्मेदारी होती है। मतभेद होता है और सुलझाना भी उतना ही जिम्मेदारी हो जाती है उन सारी चीज़ों में। फिर उसके बाद कबड्डी कबड्डी के खेल के बारे में है यहाँ पे। कबड्डी के खेल में हमें किसकी आँख, पैर और हाथ का ज़बरदस्त तालमेल होता है, कोऑर्डिनेशन बहुत ज़बरदस्त हो जाता है। किसका? आँख का, क्योंकि देखना है कितने सेकंड में वो जा सकता है, अंदाज़ा भी लगता है। पैरों का भी हिसाब किताब बहुत बढ़िया होता है, और हाथ की ग्रिपिंग बहुत तगड़ी हो जाती है। हाथ की क्या हो जाती है? ग्रिपिंग बहुत ज़्यादा तगड़ी हो जाती है। तो इससे कोऑर्डिनेशन हो जाता है इन तीनों अंगों, तीन अंगों में, हमारे शरीर के तीन अंगों में बहुत ज़्यादा तालमेल हो जाता है, एक बहुत अच्छे तरीके से तालमेल हो जाता है। आगे बढ़ते हैं भाई।
अब कर्णम महेश्वरी के बारे में बता देते हैं। मलेश्वरी, महेश्वरी नहीं, कर्णम मलेश्वरी, ये है वेट लिफ्टर हैं। ये इन्होंने हमारे देश का बहुत ज़्यादा नाम करा है। और ये कहाँ से आती हैं? आंध्र प्रदेश से आती हैं, ठीक है। ये आंध्र प्रदेश में रह आंध्र प्रदेश की रहने वाली है। इनके पापा पुलिस में हवलदार, क्या है, पुलिस में हवलदार हैं। और जिस टाइम में हवलदार थे, ऐसे लगा दो, ठीक है, हवलदार थे। जब वे बारह वर्ष की थी तभी से वजन उठाने का अभ्यास करने लगी। और कब से? बारह वर्ष की उम्र से। ये भी कभी कभी ऐसे कर देगा, कर्णम महेश्वरी के बारे में कौन सी चीज़ असत्य है, कह देंगे वो चौदह वर्ष से। अब ध्यान से नहीं सुनोगे इन्फॉर्मेशन तो गलत करे आओगे। तो कितने वर्ष से है? बारह वर्ष से, ठीक है, वजन उठाने का अभ्यास कर रही थी। अब तक वे एक बार एक सौ तीस किलोग्राम का वजन उठा लेती हैं। अब कितना उठा लेती हैं? एक सौ तीस किलोग्राम, एक सौ तीस किलोग्राम वजन उठा लेते हैं। कर्णम ने भारत को भारत के बाहर उनतीस मेडल जीते हैं। कितने? उनतीस। कर्णम महेश्वरी के बारे में कब क्या क्या बातें हैं, सबसे पहले ध्यान से सुनो भाई। यहाँ पे के बारे में है, बारह वर्ष की बारह वर्ष की आयु से भाई उठाना, वजन उठाना शुरू करा और भारत के बाहर उनतीस मेडल, उनतीस मेडल, ठीक है। और कितनी बहनें हैं ये परिवार में? चार बहनें। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप जब ऐसे पूछेगा कौन सा असत्य है तो चार बहन वाली भी बात हो जाएगी। तो चार बहन, चार बहन बहनें हैं, चार बहनें हैं। और रोज सुबह उठकर क्या ये भी वजन उठाने की प्रैक्टिस करती हैं, इनकी बहनें भी। तो ये तीन बातें इनसे कर्णम महेश्वरी से। और एक चीज़ और है, कहाँ से आती हैं? आंध्र प्रदेश से आती हैं। क्या आती हैं? आंध्र प्रदेश से। पिताजी पुलिस में हवलदार, पुलिस में हवलदार, ठीक है। यहाँ तक बात क्लियर होगी, पुलिस में हवलदार हैं। ये तीन चार पॉइंट्स मैंने ऊपर लिखवाए हैं, वो बहुत ज़रूरी है, ठीक। ये आगे बढ़ जाते हैं भाई। तो यहाँ तक आप अगर वीडियो में हैं तो आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मैंने शब्दों के माध्यम से देने की कोशिश करी, कुछ लिखित में है। तो मैं ज़्यादा चीज़ें क्या है कि कम सा टाइम है तो हमें प्रिंट करवा के लाना पड़ता है ना, तो मैं एक एक चीज़ लिख के आपको समझाता, एक एक चीज़ लिख के समझाता, लेकिन हमारे पास में टाइम नहीं है तो हम प्रिंटेड फॉर्म में लेते हैं। इतनी स्टोरी शायद एक क्लास में नहीं हो पाती और डबल क्लास लेनी पड़ जाती, तो इतनी स्टोरी अगर मैं लिखता अपने हाथों से तो शायद नहीं हो पाती, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखना। तो यहाँ तक है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और आप अपने बहुमूल्य कमेंट आप क्या कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं हमारे बारे में, जैसे भी आपके हैं विचार उस हिसाब से लिख दीजिए। और आपकी लाइफ में क्या बेनिफिट कर रहा है, आपकी CTET की पढ़ाई में क्या ग्रोथ कर रहा है, CTET पास हो जाइए तो भाई ज़रूर लिखिएगा। और अभी आपको क्या लग रहा है प्रीवियस ईयर से मैच होके, तो उसके बारे में ज़रूर लिखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।